अगर अभी तक आपने हर्याना सिविल सर्विसिस के फॉर्म नहीं भरे हैं तो एक बार इस वीडियो के गो थू हो जाओ इसमें जो जो लिखा गया यह सारी शीज़े इसके दर मैं डिस्कस करूँगा क्या-क्या लिखा हुआ है देख लीजिए कौन-कौन से टॉपिक कवर किये जाएंगे इस लेक्चर में आप अपना अप्शनल सब्जेक्ट कैसे चुनेंगे किस ऑप्शनल से जल्दी स्लेविस कवर होता है और किसमें मार्क्स ज्यादा मिलते है मेडियुम फॉर मेंस एक्जामिनेश्शन मुख्या प्रिक्षा के लिए कौनसा माध्यम होना चाहिए हिंदी के अंदर मुख्या प्रिक्षा लिखें या फिर इंग्लिश के अंदर लिखें कोई ऐसा स्टूडेंट है जो पंजाबी या संस्क्रिट में भी लिखना चाहता हूँ तो बात करेंगे इस लेक्षर में फ्री सीसेट स्टेडी मेटिरियल कैसे डाउनलोड करना है और प्रिवियस येर पेपर जो हैं उसको कैसे डाउनलोड किया जा सकता है डिरेक्ट आपके फोन में ये सारी चीजों का इस लेक्षर के अंदर हम डिसक्रिशन करेंगे ठीक है वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को पता है कि हमारी अप्लिकेशन है Study Master Official जिसके उपर की काफी सारे पेड और फ्री कोर्सिस चलते रहते हैं तो आप लोग जो है अप्लिकेशन प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर वहाँ पर लिखे है Study Master Official आपको हमारी अप्लिकेशन दिखेगी ये लोगो लगा होगा आप उसको डाउनलोड कर लिजे अपने फोन में इंस्टॉल कर लिजे आपको काफी सारी चीजें फ्री एंड पेड कोर्सिस के बारे में वहाँ पर मिल जाएगी अभी जो है Discount Rate चल रहा है हमारे HCS के Courses पर तो वह आप लोग जो avail कर सकते हैं different different courses के उपर different different students के लिए जो है Discount चल रहा है तो आप वह जाके देख सकते हैं application को डाउनलोड करके कोई doubt हो तो आप हमारा WhatsApp नंबर है 9896160956 इस पर WhatsApp कर दीजिए अपनी कोई भी query है वह आपको जो है इसका solution मिल जाएगा यह सारी शीरी एक बार देख लीजएगा वीडियो को पॉज करके यह test series के बारे में है यह samples के बारे में तो वीडियो को पॉज करके आप लोग जो है देख लीजिए screenshot लेके रख लीजिए चलिए हम अब हमारे जो है topic वे आपीस आते हैं देखिए आपको पता है mains के अंदर कितने वेपर होते में में होते है चार पेपर पहला पेपर हिंदी दूसरा English तीसरा General Studies और चौथा Optional अब यह 100 नंबर का पेपर है यह भी 100 नंबर का पेपर है General Studies दोसों का और Optional दोसों का अगर आप अपने Optional में 200 में से 120 नंबर भी स्कोर करने में कामयाब हो जाते हैं या 200 में से 130 स्कोर करने में कामयाब हो जाते हैं तो कहीं न कहीं आपका हिंदी में अगर कमी है आपकी English में कमी है तो वो पूरी हो सकती है और या PGS में कमी है तो वो पूरी हो सकती है अब आप भरना एक काल देट आ गई है फर्म भरने की तो या फिर लास्ट डेट आ गई है फर्म भरने की अब हम कैसे करेंगे फर्म कैसे भरें या कौंसा औपशनल चूज़ करें तो स्टूडेंट्स आपको जो है हर्याना सिभिल सर्विसीज के अंदर 23 ओपशनल मिलते हैं 23 ओपशनल क्या है? जो subject आपने graduation में पढ़ा हुआ है अगर आपका command अच्छा है उस subject के उपर graduation या फिर post graduation अगर ऐसा कोई subject है इसके अंदर जिसकी command भी अच्छी है, ऐसा नहीं कि post graduation कर ली, पता ही नहीं कब graduation होई, कब post graduation होगी, subject के बारे में पता नहीं है और फिर फाइदा नहीं है, पहली preference क्या है graduation या post graduation में किया हुआ हो और अच्छी command हो, उसको अप choose कर सकते हो दूसरा जिसका syllabus short हो syllabus short and simple हो वो choose कर सकते हो तीसरा previous year paper उठाओ जो हर्याना civil services ने लिये है mains के, उसके अंदर देखो, जो भी आपके तीन या चार आपको लगता है कि यह optional आपको choose करने चाहिए, वो paper उठाओ, आप देखो कि क्या है, उस papers की wording जो examiner ने लिखी वो आपको समझ आ रही है, अगर समझ आ रही है, तो फिर आप उनका question हल करने में भी जो है, सक्षम हो जाएंगे, आप उनका answer भी दे सकते हैं, अगर आपको उसकी wording ही समझ नहीं आ रही है, कि economy में पूछ क्या रहा है, तो फिर आप economy को चौथा क्या हो गया, आपका interest, कई बर क्या होता है, student को interest बहुत होता है, कि सर मुझे history पढ़ने में बड़ा मजाता है, मैं history की चीज़ों को बहुत अच्छे से समझता हूँ, तो मैं अपना option history रख सकता हूँ, बिलकुल बच्चे, अगर आपको history में interest है, आप history की की history मेरी, तो आप geography को choose कर सकते हो, कोई ऐसा भी हो सकता है, कि सर मुझे quality में interest है, तो वो PSIR को रख सकता है, economy को रख सकता है, तो आप अपने interest को priority दीजिए, क्योंकि जब जिस चीज़ में आपका मन लगता है, वो काम आप घंटों घंटों कर सकते हो, कोई आपको रोकेगा नह नहीं थकान मैसूस होगी, नहीं आप रुकोगे, तो optional में यही चीज़ें, चार चीज़ें हैं, इन चार चीज़ें से आप अपना optional decide कर सकते हो, उसके बाद मैं suggest करूँगा कि कौन सा optional best है, वो आप अपने according देख लेना, ये चारों चीज़ें पहले note कर लो, फिर मैं जो subject बताऊंगा, उसके according आप अपने हिसाब से देख लेना, ये सारी बता दिए, उसके बाद best source कौन से optional के हैं, students, best source कुछ नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ चीज़ें इतनी होती है, कि आपको समझ आ जाए, चाहिए आप NCEIT से बढ़ रहे हो, अगर समझ आ रहे हैं, तो NCEIT best है, NCEIT में नहीं समझ आया, किसी की book से समझ आ गया, कोई XYZ writer है, उसकी book best है, NCEIT से समझ नहीं है, इसकी book से समझ नहीं है, मेरे notes से समझ आ गया, तो मेरे notes best है, तो आपकी tuning, जो आपका study material है, उसके साथ आपकी कितनी बनती है, कितना आपको समझ आता है, दूसरा ये रहता है कि कई बार कुछ optionals ऐसे भी हैं जिनका study material available ही नहीं है market के अंदर कोई institute provide नहीं करवा रहा किसी books में उसका syllabus नहीं मिलता तो वो तो आप बिल्कुल choose मत कीजेगा उन चीज़ां को choose करने की जरूरत नहीं है जो आपको उनका study material ही नहीं मिले लेकिन फिर कुछ ऐसे हैं जिनका rare of the rare मिलता है कि कई बार चार साल पुराना मिल गया किसी की copy मिल गई तो वो फाइदा नहीं है जो latest study material आपको provide करवा सके वो ही जो है आप optional choose कीजेगा अब अगला question जो रहता है कि सर किस optional से जल्दी syllabus कवर होता है देखो students लेकिन इसमें जो है जल्दी या late coverage की कोई बात नहीं है अगर आप जिनमें 4 घंटे daily लगा रहे हैं आपका interest है तो आप history भी cover कर पाएंगी आप PSIR भी cover कर सकते हैं लेकिन अगर आपका interest नहीं है तो फिर आप ऐसा subject choose कीजिए जिसमें आपका syllabus सबसे छोटा है दूसरी क्या चीज़ होती economy का optional में जैसे कि आपने economy पढ़ी पहले आप लोग economy पढ़ते है prelims के लिए फिर पढ़ते है mains के लिए अब इसके बाद थोड़ी सी economy बच गई तो आप आपके optional में पढ़ सकते हो जो 70% economy का syllabus है वो आपकी general studies के अंदर cover हो जाता है 70% GS का syllabus economy का GS में cover हो जाता है और 30% ही आपको लग से पढ़ना पढ़ता है economy के अंदर दूसरा geographic के अंदर भी same है लेकिन geographic बहुत लंबा चौड़ा subject है तो इसका syllabus cover करने में time लगता है और बच्चों को चीज़े याद रखने में भी time लगता है history अगर किसी ने history honors कर रखी है या graduation में history थी तो वो अपना optional बहुत जल्दी cover कर सकता है उसको चिंता ही नहीं क्यों क्योंकि उसने BA में भी पढ़ा है उसने MA में भी history पढ़ा हुआ है तो BA में जब history में पढ़ी हुई तो फिर वो जल्दी से जल्द cover कर सकता है क्योंकि उसको सिर्फ पर सिर्फ revision की जरूरत है उसने cover नहीं करना सले बस कुछ बच्चे क्या करते हैं मतलब पता नहीं किस institute से सुनके आ जाते हैं या किस से सुनके आ जाते हैं गांधियन theory क्या कहती है माकसियन theory क्या कहती है तो ये सारी theories जब आप पढ़ोगे फिर आपको अलग अलग चीज के बारे में परिवार परिवारवाद के बारे में हर एक चीज के बारे में theories आपको पढ़नी पढ़ेंगी लेकिन इसको easy कहा जाता है easy इसलिए का जाते क्योंकि इसका study material हर institute परवाइड करवा रहा है इसलिए जो institute जिसके पास availability होती है वो कहता है कि बच्चे ये easy है इसके अंदर आजा क्योंकि उसने आपको बहलाफ तुसला के अपने course के अंदर लेना होता है इसलिए आपको बोल देता कि sociology बहुत easy है sociology में आ जाओ ऐसी बात नहीं है इंटरस्ट ही नहीं है sociology में किसी बच्चे का तो वो sociology में अच्छा perform कैसे कर पाएगा बिल्कुल नहीं कर पाएगा अगर आपका geography में इंटरस्ट है यह मत सोचे किसका syllabus ज्यादा vast है अगर आपका 70% syllabus भी cover हो गया ना 70% और आपकी एक या दो reasons हो गई आप इस sociology वारी जो exam से ज्यादा number ले सकते हो जियोग्राफी से तो आपका interest बहुत matter करता है समझ आया interest की बात optional कैसे choose करना है syllabus कैसे cover होगा अब next medium रहता है student का बहुत मतलब पुराना ये रहता है नाता कि सर अब हम क्या करें हमारा medium जो हमने एक मिनट सर हमने 10th तक तो हिंदी medium से पढ़ा है आगे फिर जो हमें English medium करवा दिया गया है तो आगे मैंने जो non medical रख ली अब मुझे तो सर इंग्लिश में आता है 10th के जो पहले वाला मैं भोल चको अब मैं क्या करूँ तो ऐसे students ना English के रहते हैं ना वो हिंदी के रहते हैं वो बीच में आके फस जाते हैं और आज के टाइम में इंडिया में 70% students ऐसे हैं जो civil services की त्यारी तो करना चाते हैं करते भी हैं लेकिन language barrier के वज़े से कही ना कहीं वो फस जाते हैं मेरे courses ये 70% students को help करेंगे language barrier में नहीं फस नहीं दूँगा आपको मैं कभी भी हिंदी या English कुछ नहीं है आपको चीज़े समझ आनी चाहिए जब आपको एक बार समझ आ गई आप उसको खुद खुद express करोगे तो एक मैंने word लिखा express medium choose करने के लिए आपको क्या सोचना है कोई भी एक topic उठा लिजे जैसे की technology अपने दिमाग में सोचिए पहले 5 मिनट तक सोचिए हिंदी में भी सोचिए इंग्लिश में भी सोचिए अगर आप हिंदी में सोच पा रहे हो तो हिंदी में ही अच्छा लिख सकते हो क्योंकि दिमाग का काम जब आप means में बैठे होते हैं उस ताइम दो कामी कठे करने होते दिमाग को अगली लाइन सोचनी भी होती है और पहले वाली लाइन लिखनी भी होती है अगर एक एक लाइन लिख सोच के लिखोगे फिर तो होगे धंदन फिर तो आप जरूर मतलब कि एसकेस ओफिसर बन जाओगे फिर नहीं कुछ हो पाएगा इसलिए दिमाग में आप किस लेंग्विज में सोचते हो हाँ अगर आप अकेले में इंग्लिश में सोचते हो तो बहुत अच्छी बात है और कई ऐसे स्टुडेंट्स हैं मतलब कि हाईपोथेटिकल बात नेगी कुछ वो प्रॉब्लम नहीं है वो चिंता का विश्य नहीं है आप अच्छा लिख किसमें सकते हैं वो चिंता का विश्य है तो इसलिए मीडियम बड़े ध्यान से चूल किईए कई बर कीज़ काता है हम देख देखके कि उसने इंग्लिश मीडियम लिया है वो भी इंग्लिश में कर रहा है तो आपके लिए उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा ये मैं पहले लिख के दे सकता हूँ आपके लिए तो उसकी मेनत होगी, उसने English में भी पूरी command बनाई हुई है, इसलिए उसने English में top किया है, आपकी Hindi में command है, तो बेचिन्थ, बेजिजक Hindi ले लिजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, Hindi में आप अच्छा लिख पाएंगे, English Medium से भी ज्यादा नमबर आते हैं, Hindi Medium Students के sometimes, अगर वो हिंदी के अंदर अच्छे अंसर लिख पाएंगे, कोई English Medium चूज कर रहा है, तो उसको कहा जाते हैं, आप English Medium में पढ़ो, क्योंकि उसके पास उस तरह के words होते हैं, English में लिखने के लिए words हो जाते हैं, उसकी vocabulary बस्ट्राओं हो जाते हैं, तो यह सारी बाते थे, Medium के लिए, आप लोग अपना Optional बहुत ध्यान से चूज कीजिए, Optional का Medium बड़ा ध्यान से चूज कीजिए, और यह सारी बातें जरूरी नहीं, HCS के लिए important है, यह सारी बातें UPSC के लिए भी as it is important है, Union Public Service Commission, ठीक है, तो यह दोनों के regarding मैंने आपको lecture दे दिया है, कोई doubt हो, तो comment box सारी टीम आपको जल्द से जल्द reply देगी, ठीक, उसके बाद next जो था free CSAT study material, काफी students का doubt है कि sir, GS के notes तो मेरे पास हैं, लेकिन CSAT का study material नहीं है, students, CSAT का study material, free provide करवारा है, study master official, हमारी application को download कर लो, study master official, वहाँ पर free study material, side में जाके section है, free study material का, वहाँ पर जाएंगे, साफ साफ लिखा है CSAT free study material, क्लिक करेंगे, file download आपके phone में, open कीजिए, पढ़िए उसको question attempt कीजिए, जैसे आपको करना आप कर सकते हैं, next जो है previous year papers, previous year question paper कैसे download करें, हमारी official website है www.studymasterofficial.com, description box में link provide में आपको करवा दूँगा, उस पे click कीजिए, direct link पे click कीजिए, आप जो previous year papers की on the spot, उस जगह पे पहुंच जाएंगे, जहाँ पे previous year papers, पोस्ट किये गए, जहाँ पे रखे हो previous year papers, तो वो download कीजिए, उनको देखिए, उनको पढ़िए, उनको समझिए, को doubt आई तो आप लोग हमें पूछिए, और ये हमारी paid services हैं, हमारी GKGS का booster course चल रहा है, आप उसमें enroll हो स ले लो, और जो बंद आपको ये बोले गएंगे, सोशलोजी ले लो, उसका कहीं भी अगर कोई paid course है, या कोई free course है, जाके देखना, उसमें सोशलोजी का course आपको अवश्य मिलेगा, हाँ, उसके पास history का course है, और वो कहीं कि सोशलोजी ले लो, फिर मानुगा कि वो आपको स सुनो सब की, करो मन की, मैं आपको यहाँ पर to the point बाते बताता हूँ, आपको मेरा course GKGS booster choose करना है, कीजिए, नहीं करना मत कीजिए, पहले 5 lecture में free में दे रहा हूँ, देखिए, समझ आते हैं, आपको लगता है कि मेरा समझाया हुआ, आपको काम करेगा free में, main में, जाके GKGS booster, उसके 5 वीडियो देखिए, वीडियो देखने के पर पसंद आए, payment कीजिए, next पूरा lecture series ले लीजिए, कोई doubt आए, तो बेज़िक हम से पूछिए, ठीक है, धन्यवाद